नमस्कार दोस्तों, Bajrang news point YouTube channel में आपका स्वागत है। मौसम विभाग की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देश के कई राज्यों में भारी बारिश तूफान को लेकर चेतावनी जारी, पूरी जानकारी देखें। जाते जाते फिर भिगोएगा मानसून, इन राज्यों में 29 सितंबर तक बारिश का अलर्ट। दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी की प्रक्रिया 23 सितंबर से पश्चिमी राजस्थान से शुरू हुई। मानसून वापसी की इस सालाना प्रक्रिया को सर्दियों की शुरुआत के रूप में देखा जाता है। हालांकि इसके बाद भी देश भर के कई राज्यों में बारिश का सिलसिला अभी जारी है। मुंबई समेत कई राज्यों में बारिश देखी जा रही है। डॉट वहीं गुजरात, मध्य महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल व सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय में बहुत भारी बारिश का अलर्ट है। इसके अलावा मध्य प्रदेश, विदर्भ, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा, झारखंड, बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम व त्रिपुरा और सौराष्ट्र व कच्छ में बारिश का येलो अलर्ट है। यहाँ भारी बारिश की संभावना है। डॉट सत्ताईस सितंबर को नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, बिहार, झारखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश व गुजरात में भारी बारिश रहेगी। इसके बाद 28 सितंबर को नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, केरल व गुजरात में भारी बारिश रहेगी। 29 सितंबर को असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश व केरल में भारी बारिश का अलर्ट है। डॉट मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे में दक्षिण मध्य प्रदेश, दक्षिण पूर्व गुजरात, मध्य महाराष्ट्र, कोंकणी और गोवा, तटीय कर्नाटक और दक्षिण छत्तीसगढ़ में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा तटीय आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और गंगीय पश्चिम बंगाल में बारिश के आसार हैं। आईएमडी ने बताया कि आज मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, केरल, लक्षद्वीप, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी बारिश हो सकती है। बस्ती, गोंडा और उसके आसपास के इलाकों में अति भारी वर्षा। बलिया, प्रतापगढ़, सोनभद्र, मिर्जापुर, चंदौली, वाराणसी, संत रविदास नगर, जौनपुर, गाजीपुर, आजमगढ़, मऊ, देवरिया, गोरखपुर, कुशीनगर, महाराजगंज, सीतापुर, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, मुरादाबाद, रामपुर, शाहजहांपुर, पीलीभीत, बरेली, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच और लखीमपुर खीरी में भारी बारिश का अलर्ट। राजस्थान में एक बार फिर मौसम की चाल बदलने वाली है। पिछले कुछ दिनों से प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में मौसम साफ है। वहीं कुछ जिलों में गर्मी और उसम लोगों को सता रही है। इसी बीच मौसम विभाग ने बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है।
मौसम विज्ञान केंद्र, जयपुर की माने 25 सितंबर से 30 सितंबर तक कोटा, उदयपुर संभाग के कुछ भागों में मेघ गर्जन के साथ हल्के से मध्यम वर्षा की गतिविधियाँ दर्ज होने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो मानसून की विदाई से पहले कल से प्रदेश में एक बार फिर से बारिश का दौर शुरू होगा। इसी बीच मौसम विभाग ने आज कोटा और उदयपुर संभाग के कुछ भागों में हल्के से मध्यम बारिश की संभावना जताई है। वहीं 26 सितंबर को प्रदेश के छह जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में भारी बारिश होने की संभावना है। आईएमडी के अनुसार उपहिमालयी पश्चिम बंगाल और सिक्किम में गर्म और उमस भरा मौसम जारी रह सकता है। इसके साथ ही केरल, कर्नाटक, कोंकण, गोवा और महाराष्ट्र के तटों पर 35 से 45 किलोमीटर प्रति घंटे की गति वाली तेज हवाएँ चलने की संभावना है, जो 55 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुँच सकती हैं। देश के अलग अलग हिस्सों में जहाँ एक ओर गर्मी और उमस से लोग परेशान हैं, वहीं दूसरी ओर कुछ राज्यों में मानसून की बारिश से ठंडक का एहसास हो रहा है। आईएमडी के ताजा अपडेट के अनुसार आने वाले दिनों में कई राज्यों में मौसम में बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। डॉट रांची झारखंड में 30 सितंबर तक बारिश की संभावना है। मंगलवार को कुछ ही घंटे में रांची समेत पाँच जिलों में गरज के साथ बारिश हो सकती है। वज्रपात भी हो सकता है। 25 और 26 सितंबर को भारी बारिश हो सकती है। कहीं कहीं गरज के साथ वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। तेज हवाएँ चल सकती हैं। मौसम विभाग ने इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी। झारखंड में मौसम का मिजाज बदलेगा। राजधानी रांची, पश्चिमी सिंहभूम, धनबाद, गिरिडीह और हजारीबाग में कुछ ही घंटे में गरज के साथ बारिश हो सकती है। वज्रपात की भी आशंका है। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। डॉट झारखंड के उत्तर पूर्वी, दक्षिण पूर्वी और निकटवर्ती मध्य भागों में 25 सितंबर को कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है। इनमें देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, पाकुड़, जामताड़ा, साहिबगंज समेत अन्य जिले शामिल हैं। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि कहीं कहीं गरज के साथ वज्रपात भी हो सकता है। इस दौरान तेज हवाएँ भी चल सकती हैं। मौसम को देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। झारखंड के दक्षिणी एवं निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं 26 सितंबर को भारी बारिश हो सकती है। कहीं कहीं गरज के साथ वज्रपात की भी आशंका है। तेज हवाएँ भी चल सकती हैं। इनमें कोल्हान के पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और सिमडेगा समेत अन्य जिले शामिल हैं। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। डॉट छत्तीसगढ़ में एकदम से मौसम बदल गया है। बंगाल की खाड़ी के ऊपर एक कम दबाव का क्षेत्र बनने से तीन से चार दिन तक बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी।
खास करके मध्य और दक्षिण छत्तीसगढ़ में गरज चमक के साथ वज्रपात और मध्यम से तेज बारिश होगी। इस दौरान रायपुर, दुर्ग और कांकेर संभाग में भारी और मध्यम बारिश की संभावना है। अन्य इलाकों में गरज चमक के साथ बिजली गिरने की भी चेतावनी जारी की गई है। वर्तमान में एक ऊपरी हवा का चक्रीय चक्रवाती परिसंचरण मध्य बंगाल की खाड़ी के ऊपर 5.8 किलोमीटर ऊंचाई तक विस्तारित है। इसके प्रभाव से एक निम्न दाब का क्षेत्र पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी और उसके आसपास बनने की संभावना है, जिसके प्रभाव से अगले कुछ दिन वर्षा का अनुमान है। अगले तीन घंटों में जांजगीर चांपा, बीजापुर, बिलासपुर, नारायणपुर और शक्ति में मध्यम बादल छाए रहेंगे और बारिश के साथ बिजली गिरने की संभावना है। सितंबर अंत या अक्टूबर के पहले सप्ताह में मानसून की विदाई संभव है।